ड्रोन को अपने नए वाले घर से पुराने वाले घर तक भेजिए। ऐसी जगहों पे चलने में जरा सा डर तो रहता है पहाड़ों में। और ये हम पहुंचे अखोटीना धार में। कई लोग इनको सजावट के रूप में यूज करते हैं। लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर का रास्ता है। बहुत मेहनत भरा काम है भाई।
मकान भी नहीं थी, दुकान भी नहीं थी, सड़क भी नहीं थी।
आज सुबह सुबह उठने के बाद सबसे पहले वीडियो एडिटिंग का काम कुछ रह गया था। बाकी बाहर का माहौल कुछ ऐसा है, आज थोड़ा सा धुंध कम है पहाड़ों पे। और माँ की तैयारी भी हो चुकी है पुराने वाले घर पे जाने की, काम करने के लिए।
तू आराम से आ, कपड़ा धो, रोटी खा और आराम से।
हाँ हाँ हाँ। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है alok rana और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। अभी दिन के करीब साढ़े बारह होने हैं और आज के दिन की शुरुआत काफ़ी लेट से कर रहा हूँ। सुबह से घर का ही बहुत सारा काम बाकी था, ट्रिप की तैयारियां भी करनी थी, वीडियो एडिटिंग भी रह गई थी, कपड़े वगैरह भी धोने थे। लंच का टाइम हो गया है तो निकल पड़ते हैं पुराने वाले घर की ओर। आज नीचे रोड के रास्ते नहीं बल्कि ऊपर पैदल रास्ते घर को जाऊंगा। उसका रीजन ये है कि अगले चार दिनों के बाद केदारनाथ धाम की यात्रा खुल जाएगी, तो यात्रा में चलने में कोई दिक्कत ना हो, तो कुछ दिन तक कोशिश करूंगा जितना हो सके पैदल चलने की। हमारा गांव गिरिया बड़ी प्यारी सी लोकेशन पे बसा हुआ एक खूबसूरत सा गांव है जो कि देवभूमि उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में पड़ता है। बाकी गांव के चारों ओर प्यारे प्यारे से हरे भरे खेत हैं और खेतों के बाद दूर दूर तक घने घने जंगल हैं जो कि गजब का माहौल बनाते हैं। बाकी अभी दिन का टाइम है तो ज़्यादातर माहौल सुनसान ही है गांव में अभी। और धीरे धीरे यहाँ के जो गेहूं के खेत हैं उनमें पीलापन आने लगा है और लगभग एक महीने के अंदर ये गेहूं की फसल पूरी पक के तैयार हो जाएगी। तो कुछ दिन पहले एक कमेंट आया था कि अपने ड्रोन को अपने नए वाले घर से पुराने वाले घर तक भेजिए। ये पॉसिबल नहीं था क्योंकि बीच में ये वाली धार आ जाती है। तो अभी मैं एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ से अपना गांव भी दिखता है और थोड़ा सा अपने पुराने वाले घर के आसपास की पहाड़ियाँ भी दिखती हैं। तो कोशिश करते हैं, तो आप इंजॉय कीजिए खूबसूरत से नज़ारे इन पहाड़ों के।
देखिए जी, जहाँ से मैंने ड्रोन उड़ाया था वहाँ से नए घर से पुराने घर तक ड्रोन भेजना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बीच में ये बड़ी सी पहाड़ी आ जाती है। लेकिन जिस दिन मैं उस टॉप पे गया था वहाँ से उड़ सकता था, लेकिन उस दिन मेरे को ध्यान ही नहीं आया इस चीज़ का। खैर कोई नहीं, जब भी जाएंगे वहाँ पे तब ज़रूर उड़ाएंगे। फिर भी काफ़ी ज़्यादा कवर हो गया था। बाकी यहीं पास में है माँ राजराजेश्वरी जी का मंदिर। बाकी इस एरिया पे बहुत तेज़ धूप लगती है, जिस वजह से यहाँ अब गर्मियों में सांप का डर भी बढ़ जाएगा, क्योंकि सांप निकल जाते हैं बिलों से बाहर। तो आगे बढ़ते हुए अभी मैं पहुँचा हूँ धरोड़ी विनायक धार में, और यहाँ पे एक ही घर है जो कि अब जिनका ये घर है उन्होंने छोड़ दिया है और गाँव में अपना नया घर बना दिया है, क्योंकि आसपास का जो एरिया है ना बिल्कुल भी सेफ नहीं है, लैंडस्लाइड जोन है। और यहीं पास में विनायक भगवान जी की पूजा अर्चना की जाती है। तो जब भी कोई लोग यहाँ पे आते हैं फूल पत्ती पत्थर वगैरह यहाँ पे चढ़ाते हैं। और आगे बढ़ते हुए ये देखिए यहाँ पे हिसूल भी धीरे धीरे पकने लगी हैं पहाड़ों में, क्योंकि इस इलाके पे काफ़ी तेज़ धूप लगती है ना। बहुत मीठी हो रही है भाई। अभी तो ये स्टार्टिंग है, धीरे धीरे ये हिसूल बहुत अच्छे से पक जाएंगे। तो गांव की जो चाची ताई लोग हैं सभी घास की बारियां भी ले आ चुकी हैं, बड़ी दूर से ले आते हैं और अपने अपने घरों को इतने तेज़ धूप में जाते हैं। हमारे पुराने वाले घर के आसपास इनके खेत हैं, तो वहाँ से ये घास वगैरह ले आ रहे हैं। और सोचिए वहाँ से गिरिया गांव तक जाना लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर का रास्ता है। बाकी घर को जाने वाला ये पैदल रास्ता है। अगर यहाँ का भी रोड बनी तो रोड थोड़ा ऊपर से आएगी, जिस वजह से ये रास्ता दब जाएगा, तो वीडियो में सेव रहेगा। तो आने वाली कुछ पीढ़ियाँ देखेंगी कि भाई यहाँ पहले ऐसा रास्ता भी था। अभी जब तक रोड नहीं है तो इसी रास्ते से आगे को बढ़ेंगे। बुरांस के फूलों का सीजन तो चले गया, लेकिन जो फूल थे वो सूख चुके हैं। कुछ ही फूल अब बचे हुए हैं पहाड़ों में, और ऊपर ऊपर जहाँ ठंडा इलाका होगा वहाँ अभी तक बुरांस के फूल होंगे। और ये हम पहुँचे अखोटीना धार में, और यहाँ से ठीक सामने पे अपना घर दिखाई दे रहा है। बाकी धूप इतनी तेज है कि फोन ओवरहीट हो गया है, तो अभी कैमरा नहीं खुल पा रहा है उसका। और अखोटीना धार पे थोड़ा सा रुकने और नज़ारों का एंजॉय करने के बाद अब निकल पड़ते हैं आगे की ओर। और, और गिरिया गांव को जाने वाली रोड बस यहीं तक कटी है अभी, और यहाँ पे बहुत डेंजर है भाई, छोटा सा पत्थर भी नीचे गिरा तो रोड तक जाएगा। दो साल होने वाले हैं, इससे आगे रोड थोड़ा भी नहीं बढ़ी, पता नहीं क्या हो रहा है। बाकी खैर जाएगी, टाइम लगेगा अभी। बाकी यहाँ पहाड़ों में रोड काटना आसान नहीं होता है, इतनी भयंकर भयंकर चट्टानें काटनी पड़ती हैं और नीचे से मजबूत सी दीवार देनी पड़ती है। अब जहाँ पे कच्चा पहाड़ होगा ना, तो ऐसे काटने की वजह से पूरा पहाड़ नीचे ढह जाता है। कुछ कुछ ऐसा होता है कि वो हमेशा टूटता रहता है फिर। और यहाँ पे एक ही थेंची मिली है जो कि चीड़ के पेड़ से गिर के आई होगी। अब चीड़ का पेड़ ऐसा होता है, अगर चोटी पे एक चीड़ का पेड़ है ना, तो उसके आसपास पूरी पहाड़ी पे सिर्फ चीड़ के ही पेड़ हो जाते हैं कुछ सालों में। देखिए जी, कई लोग इनको सजावट के रूप में यूज करते हैं और कई लोग आग जलाने के लिए इनका यूज करते हैं। बाकी ये इतनी तेलड़ी जगह है, मतलब कि तेज धूप लगने वाली जगह है कि यहाँ सर्दियों में भी सांप दिखाई देते हैं। खुद मैंने यहाँ पे दीपावली के टाइम पे सांप देखा है, वो भी हरे कलर का।
और देखिए जी पहाड़ों में गर्मी इतनी है कि चाची गिरिया गांव में कुछ काम से जा रही है तो छतरी रखी हुई है। और स्कूल टाइम पे हम भी छतरी जरूर रखा करते थे। अब यहीं पास से अपने घर के लिए पानी जाता है तो ओवरफ्लो हो रहा है, मतलब कि पानी पर्याप्त मात्रा में है। अभी गर्मियों में स्रोत का पानी थोड़ा सा कभी कभी कम हो जाता है। चलो जी घर के पास तक पहुंच चुके हैं। बाकी यहाँ पे बस पापा जी की स्कूटी है आज, तो मैं कोशिश करूंगा ज्यादातर पैदल चलने की दो चार दिन तक। उससे एक तो मुझे केदारनाथ धाम की यात्रा के दौरान थकान ज्यादा नहीं लगेगी और दूसरा ये कि थकान नहीं लगेगी तो टाइम से वीडियोज आती रहेंगी, जिस वजह से आप भी टाइम से भगवान जी के दर्शन कर पाओगे। घर में पहुंचते पहुंचते फोन फिर से ओवरहीट हो गया है, कैमरा खुल ही नहीं रहा है। शाम के साढ़े चार हो रहे हैं और पापा जी यहाँ पे लगे हैं फुलवाड़ी में पानी डालने पे। और पाइप पे आज कुछ अलग सी चीज लगा रखी है जिसके अंदर कुछ घूम भी रहा है भाई, तो उसे देखो पानी कितने प्यारे तरीके से पड़ रहा है। नहीं तो हमको पाइप आगे से ऐसे अंगुली से दबाना पड़ता था। बाकी लगातार पहाड़ों में मौसम गड़बड़ हो जा रहा है और समझ नहीं आ रहा है कि ये गर्मियों का मौसम है कि सर्दियों का, क्योंकि थोड़ा बारिश लग रही, ठंड बढ़ रही, थोड़ा धूप बढ़ रही, गर्मी हो रही। अभी मुझे जरा सा ऊपर रोड पे जाना है क्योंकि वहाँ पे कुछ सामान आया हुआ है। और अब ऐसे में मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चलूँ। वैसे मैं आसानी से कोई भी ट्रैक कर लेता हूँ, लेकिन थोड़ी बहुत प्रैक्टिस तो ज़रूरी है, नहीं तो ट्रैक के पहले दिन ना थोड़ा सा हालत तो खराब हो ही जाती है। आसपास घना सा जंगल है जिस वजह से प्यारा सा शोर सुनाई दे रहा है नेचर का। देखिए जी आज माँ की चाय तो छत पे ही आ गई। पिछली वीडियो पे कमेंट आया था कि जाख मेले से घर आके जो वहाँ की वीडियो थी वो मैंने माँ या पापा को दिखाई होगी, तो जी हाँ दिखाई थी। बाकी माँ कब गई थी वहाँ?
अरे पंद्रह साल की होगी तब।
मैं दस पंद्रह साल की उम्र में। तब कैसा रहता था?
भीड़ भड़ाका कुछ नहीं रहता ज़्यादा नहीं।
ज़्यादा ना, थोड़ा बहुत
मकान भी नहीं थी, दुकान भी नहीं थी, सड़क भी नहीं थी, पैदल मार्ग।
पैदल। मतलब कि पुराने जमाने के लोग जहाँ भी जाते थे ज्यादातर पैदल ही जाते थे। यहाँ पे बैठ के ना चाय पीने का मजा ही कुछ अलग है। नेचर का साउंड आ रहा है, सामने खूबसूरत से नज़ारे हैं और ठीक सामने वाली पहाड़ी पे कहीं डी जे लगा हुआ है, क्योंकि आजकल शादियों का सीजन है तो जगह जगह शादियाँ हो रही हैं। अभी ठीक सामने के जो नज़ारे हैं बहुत ही गजब हो रखे हैं शाम के टाइम पे। और माँ ने जल्दी से गौशाला का काम भी निपटा दिया है। सनसेट भी होने ही वाला है। आज अपने पास बाइक भी नहीं है, मुझे पैदल रास्ते ही घर तक जाना होगा, तो चलते हैं। और इस बार थोड़ा सा तेजी तेजी से चलूंगा जिससे कि पैरों की प्रैक्टिस होती रहे चलने की। देखिए जी इन ऐसी जगहों पे चलने में जरा सा डर तो रहता है पहाड़ों में, क्योंकि ऊपर से किसी भी टाइम पत्थर गिर सकते हैं। बाकी मानसून के टाइम पे ये खतरा और भी बढ़ जाता है।
दिन के टाइम पे जिन रास्तों पे खूब गर्मी हो रही थी धूप से, इस समय बहुत ही शांत सा माहौल, बहुत ही ठंडा ठंडा सा माहौल है। ये टाइम है इवनिंग वॉक का और जो गांव के बुजुर्ग व्यक्ति हैं वो इस साइड धार की ओर आए रहते हैं शाम को सनसेट का आनंद लेने के लिए, प्रकृति को नज़दीक से देखने के लिए। अच्छा, पंचायती रेडियो। देखिए जी, ड्रोन को देख के ना गांव के जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं उनकी बातें चल रही हैं कि पहले गांव में एक पंचायती रेडियो हुआ करता था, बहुत पुराने ज़माने की बातें हैं। और ये वाला रास्ता है हमारे गांव को जाने वाला, सारियों के बीच से, मतलब खेतों के बीच से। सुबह मैं ऊपर मेन रास्ते से गया था और गांव के खेतों के बीच से ऐसे शाम के टाइम पे अपने घर को जाने का मजा ही कुछ अलग है। मन तो कर रहा है कि डेली अब पैदल ही चला जाए। तो चलिए जी, घर पे पहुंच चुके हैं, बाकी माँ भी बस अभी अभी ही पहुंच रही है। तो आज की वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं alok rana मिलता हूँ आपसे अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड।